हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस यूनिकोड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं, जहां हम बात करेंगे nios Deled को लेकर बड़ी अपडेट क्या है। एनसीटी से गैजेट प्रकाशन के लिए भेजा तो प्रकाशन क्यों नहीं हुआ? अभी हम आपको बता दें, बहुत सारे विद्यार्थी हैं, एक दो विद्यार्थी जिन्होंने कि एनसीटी से आरटीआई मांगा था कि गैजेट प्रकाशन के लिए भेजा गया तो गैजेट का प्रकाशन क्यों नहीं आया, तो आर उसने एनसीटी ने जवाब भी दिया था। अब बताइए, इसमें चौदह लाख विद्यार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया गया है, तो गैजेट प्रकाशन के लिए भेजा गया तो आखिर क्यों नहीं हुआ? गलती किसकी है, सरकार की है किसकी? देखिए, भारत सरकार राजपत्र जो गजट था यही है, गजट प्रकाशन के लिए भेजा गया तो भेजा किसको गया था? आप आपको पहले देख सकते हैं भारत सरकार राजपत्र, the gazette of India, पूरा देख सकते हैं, एक एक लाइन इसमें कहा गया है। जो एनसीटी ने गजट भेजा था किसको भेजा था? स्पीड पोस्ट के माध्यम से ये प्रेस को भेजा था, क्या करने के लिए? प्रिंट होने के लिए। इसी में कहा गया है कि गजट के देखिए पूरा एकदम डिटेल डिटेल में है कि इसमें सारा देखो एनसीटी क्या है, भारत सरकार की एक एजेंसी है जो कि शिक्षक के मानक को तय करती है या शिक्षक के मानक को डिसाइड करती है कि क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए, किस आधार पर इनके साथ मतलब कि योग्यता को निर्धारित करता। तो nios Deled को कराने का काम भी एनसीटी का ही था, तो एनसीटी ने ही ये राजपत्र गजट का पूरा कंप्लीट किया और किसको भेजा था? भारत सरकार में जो मुद्रणालय है, जो प्रेस है, उसको भेज दिया था स्पीड पोस्ट के माध्यम से। लेकिन गजट प्रकाशन नहीं हुआ, इसके लिए जिम्मेदारी कौन लेगा? चौदह लाख विद्यार्थियों का भविष्य का सवाल है। देख सकते हैं, नई दिल्ली सोमवार से दिसंबर में ही ये गजट भेजा गया था राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटी की और नई दिल्ली में। मेन पॉइंट आपका ये है, परिषद में बदलने की स्थिति में संबंधित क्षेत्रीय पूर्व अनुमति से जारी हो गई है, जिससे कि स्थानांतरण के लिए निरीक्षण के बाद दी जा रही जी दी जा सकती है। परिसर परिसर में बदलने के लिए अनुमति के द्वारा संलग्न संख्या बदलाव है, जो कि nios Deled के, जो कि कहते हैं जो nios Deled का कोर्स था, उसके लिए भी मतलब बहुत सारे इसमें कोर्स थे जिसको, लेकिन मेन आपका था प्राथमिक शिक्षक में डिप्लोमा डीएलएड पाठ्यक्रम के लिए मुक्त दूरस्थ शिक्षा संस्थान प्रणाली का प्रारंभिक डिप्लोमा का पाठ्यक्रम जो नौवां नंबर था, इसमें बहुत सारे नंबर भेजे गए थे, इसमें ये भी था। तो ये भेजा गया, किसको भेजा गया? भारत सरकार के प्रेस में भेजा गया, लेकिन ये प्रेस में छपा क्यों नहीं? अब बताइए, इसमें न छपने की वजह से आज चौदह लाख विद्यार्थियों रोड पे हैं, सड़क पे हैं, उनकी डिग्री कागज़ के समान है। तो अब भारत सरकार के अधिकारियों की गलती की वजह से आज चौदह लाख विद्यार्थियों का भविष्य का सवाल है और इस पर सरकार न सुनना चाहती है, न मंत्री सुनना चाहते हैं, न प्रधानमंत्री, कोई इस पर एक भी शब्द नहीं बोल रहा है। जब से सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है कोई इसमें बोलने के लिए तैयार नहीं। विद्यार्थी जाते हैं किसी सांसद के, लोकसभा सदस्य के पास, तो अपना पत्र में लिख के भेज देते हैं, बाकी कोई संज्ञान नहीं ले रहा। अब ये चौदह लाख विद्यार्थी कहाँ हैं? ज़्यादा से ज़्यादा मैंने पहले भी उनके से आग्रह किया आप सरकार पर दबाव डालें, सरकार को ट्वीट करें। अब सबसे बड़ी खबर दूसरी ये है कि असम में भी इनको बाहर किया गया। अभी देखिए असम में भर्ती आई, उसमें असम के विद्यार्थियों को, nios Deled के विद्यार्थियों को नहीं लिया जा रहा है, बिहार से बाहर हैं।
उत्तराखंड से बाहर हैं, यूपी में भी वैकेंसी आने वाली इससे बाहर देखिए यही है भारत सरकार मुद्रणालय, गवर्नमेंट ऑफ इंडियन प्रेस, यहीं पर भेजा गया, लेकिन ये भेजा, भेजने के बाद भी ये छपता नहीं है, तो किसकी गलती है इसमें? सर NIOS DELED विद्यार्थियों की तो गलती नहीं है, तो अब गलती किसकी है? इसके सुधार करना चाहिए और भारत सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा आप दबाव डालें और सुधार करें ताकि आपकी डिग्री वैलिड हो, तभी आप सुप्रीम कोर्ट, देखिए सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन डाल ही नहीं सकते क्योंकि एक महीने का समय होता है रिव्यू पिटीशन के लिए, वो तो समय बीत गया है। अब आप क्या करें, सरकार के पास गजट जारी करें और सरकार ही आपकी NIOS DELED की डिग्री वैलिड करा सकती है और कोई नहीं करा सकता। ज़्यादा से ज़्यादा प्रधानमंत्री को पत्र लिखें, राष्ट्रपति को पत्र लिखें, शिक्षा मंत्री को पत्र लिखें, पत्र के साथ साथ ट्वीट करें। अभी देखो सबसे ज़्यादा बड़े आसान है तो ट्विटर, ट्विटर कैंपेन इतना चलाइए कि कम से कम ट्रेंडिंग में आ जाए। चौदह लाख में से कम से कम दस लाख ही तो ट्वीट करें, वो भी नहीं करते हैं विद्यार्थी। सबसे बड़ी सवाल तो ये है, विद्यार्थी ट्वीट ही नहीं करने हैं। जो नौकरी और ऑलरेडी जो नौकरी में है ना एस डी उनको लग रहा है कि वो तो कुछ कर ही नहीं रहे हो, तो उनको लग रहा है हमारी नौकरी सेफ है, हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है। जिनकी बेचारों की नौकरी जैसे कि बीपीएससी में, जिसमें सबसे ज़्यादा सक्रिय विद्यार्थी हैं तो बिहार से, क्योंकि बिहार में दो दो वैकेंसी हो गई, टीआरई वन में कुछ सेलेक्ट हुए, कुछ सप्लीमेंट्री रिजल्ट आया तो उसमें उनको बाहर कर दिया गया, टीआरई टू में बिल्कुल बाहर कर दिया, टीआरई थर्ड भी आने वाला उसमें भी बाहर होंगे। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अपनी मांग को रखना है, नहीं तो वही होने वाला था जो आप सोच रहे हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जैसे बीएड वाले केस में बीएड तो विद्यार्थी कुछ सक्रिय भी हुए थे, क्योंकि लेकिन उनकी बात तो, तो बिल्कुल जायज़ थी, लेकिन आपकी बात तो बिल्कुल सही है, क्योंकि गजट प्रकाशन नहीं हो रहा तो यहाँ पर भारत सरकार के अधिकारियों की गलती है, एनसीटी की गलती है, शिक्षा मंत्रालय इसमें कुछ कर सकता है, मोदी जी कुछ कर सकते हैं। इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी सरकार, अपनी बात सरकार तक तो बजाय कि हमारी ज़िंदगी बिल्कुल अधड़ में लटकी हुई है, और आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी संख्या जितनी ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, पत्र भेजाएंगे। देखिए अभी कुछ दिन तो थोड़ा सक्रिय हुई, लेकिन अभी धीरे धीरे सिर्फ बिहार में कुछ सक्रिय विद्यार्थी दिख रहे हैं, बाकी सब अपना सोए हुए हैं। उनको लग रहा है कि बस कोई एक लड़ेगा हम जीत जाएंगे। अरे भाई, किसी एक की लड़ाई नहीं है, सबकी लड़ाई है, सबको एक साथ ट्वीट करते हैं। हम पर डे देखते हैं ट्विटर पे दस बीस पचास ट्वीट होते हैं। अरे कम से कम ट्वीट करें, ट्रेंडिंग में आया तो को आपको सरकार को बात पर सरकार पे दबाव बने, सरकार को लगे कि हाँ विद्यार्थी परेशान है, वरना वही जजमेंट आपको वैलिड हो जाएगा, फिर आपको कुछ कर नहीं पाएंगे। फिर वही कहते हैं ना, समय निकल जाने के बाद कुछ नहीं होता है। तो यही बात, यही खबर थी। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती के पल पल के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथियों, नमस्कार। और हम आपसे आग्रह करेंगे कि आप ट्विटर कैंपेन में भाग दें और तभी जी।